Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा सा knitting pattern लेकर आई हूँ। ये जो डिज़ाइन है, आप इसे जेंट्स स्वेटर के लिए बना सकते हैं। आप इस डिज़ाइन को अगर जेंट्स जैकेट बना रहे हैं या कोई हाईनेक बना रहे हैं तो आप उसमें इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। लेडीज़ कार्डिगन के लिए और लेडीज़ हाफ स्वेटर के लिए बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। अगर आप बेबी पोंचो बना रहे हैं तो उस पर भी आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। बेबी शॉल बना रहे हैं या आप अपना मफलर या स्कार्फ बना रहे हैं, उसमें भी आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। ये डिज़ाइन का रॉन्ग साइड है, रॉन्ग साइड से इस तरीके का दिखाई देता है। आप इस डिज़ाइन को न्यू बोर्न बेबी के स्वेटर में बना सकते हैं। अगर कोई सूट सेट बना रहे हैं तो उस पर बना सकते हैं। बेबी फ्रॉक के लिए बहुत प्यारा डिज़ाइन है, बॉय हाफ स्वेटर के लिए बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। आप इसे तकरीबन सभी वूलन प्रोजेक्ट पे और सभी एज ग्रुप के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये लाइट और डार्क सभी कलर में अच्छा बनकर आता है। नॉर्मल वूल लिया है, नाइन नंबर की नीडल ली है। तो चलिए शुरू करते हैं फंदे देखने से। आपको इस डिज़ाइन में सेवन के मल्टीपल में फंदों को लेना है, प्लस में टू फंदों को लेने से आपका डिज़ाइन सेट हो जाएगा, प्लस में टू एच के लिए multiple of seven plus two plus two पर आपका डिज़ाइन सेट हो जाएगा। आपको यहाँ पर जो है वो कोई भी ऊन ले सकते हैं, यानी कि किसी भी प्लाई का ऊन आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मल वूल ले सकते हैं, जो थोड़ा सा मोटा वूल होता है वो ले सकते हैं, पतला वूल ले सकते हैं, सभी वूल पर अच्छा आता है। नाइन नंबर और टेन नंबर की नीडल से आप इसे बना सकते हैं। आप बॉर्डर बना लीजिए, उसके बाद फर्स्ट रो राइट साइड से शुरू करेंगे। तो यहाँ पर हमारी रो वन है और राइट साइड से हम शुरू करेंगे। पहले फंदे को स्लिप कर देंगे, अगर आप बिनते हैं तो इसे सीधा बिनेंगे। ऊन को राइट साइड यानी कि अपनी तरफ करेंगे। दो फंदों को आपको उल्टा बिनना है, एक और दो। दो फंदे उल्टे बिनने के बाद ऊन को रॉन्ग साइड की तरफ करेंगे और पांच फंदों पे हम इस डिजाइन को बनाएंगे। देखिए ये पांच फंदे हैं, इन पे आपको डिजाइन को बनाना है। पहले दो फंदे सीधे बिनेंगे, एक और दो। दो फंदे सीधे बिनने के बाद हम तीन फंदों को एक साथ बिनेंगे। ये वाले तीन फंदे हैं। अब देखिए राइट साइड की नीडल से तीनों फंदों के बीच में से आपको सिलाई पीछे करना है। उसके बाद एक बार आपको सीधा बिनना है। इसके बाद आपको दूसरे फंदे के लिए ऊन को सिलाई पे इस तरीके से लपेटना है। देखिए इस तरीके से, एक बार फिर से देखेंगे हम इसे। देखिए इस तरीके से दूसरे फंदे के लिए लपेटना है और तीसरे फंदे के लिए देखिए तीन फंदे हैं, दो फंदे छोड़ देंगे। देखिए एक और दो, दो फंदे छोड़ के जो आपका पहला फंदा है इसे सीधा बिनेंगे। देखिए इस तरीके से बीच में से ही आपको नीडल लेके सीधा बिन देना है। तो तीन फंदों के तीन फंदे हो गए यहाँ पर हमारे पास, तीनों फंदों को छोड़ देंगे। अब फिर से यही सात फंदे हम रिपीट करेंगे। ऊन अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे ऊन को राइट साइड की तरफ करके दो फंदे उल्टे बिनेंगे, ऊन को रॉन्ग साइड करेंगे क्योंकि हम फंदों को सीधा बिनेंगे। पांच फंदे हैं, इनके दो फंदों को हम पहले सीधा बिनेंगे, एक और दो। दो फंदे सीधे बिनने के बाद तीन फंदों को हम निडल में लेंगे एक साथ। राइट साइड की निडल को तीनों फंदों के बीच में से लेके जाना है और एक बार आप इसे सीधा बिनेंगे इस तरीके से। अब इसके बाद दूसरे फंदे के लिए आपको फिर से सिलाई पे ऊन को लपेटना है ऐसे। फिर दो फंदे छोड़ के आपको जो पहला फंदा है इसे सीधा बिनना है। तीनों फंदों को नहीं बिनना है अब की बार, पहले फंदे को सिर्फ सीधा बिन लेना है। तीन तो हमारे तीन फंदों के तीन फंदे हो गए, ये तीन फंदे हम छोड़ देंगे। फिर यही सेवन स्टिच हम रिपीट करेंगे। टू स्टिच जो है हम पहले उल्टे बिनेंगे, दो फंदे हम उल्टे बिनेंगे। देखिए इस तरीके से। अब ऊन को पीछे करेंगे, पांच फंदों में से दो फंदे हम पहले सीधे बिनेंगे, एक और दो। दो फंदे सीधे बिनने के बाद राइट साइड की जिससे हम बिन रहे हैं निडल से, तीनों फंदों के बीच में से सिलाई को पीछे की तरफ लेंगे। एक बार हम इसे सीधा बिनेंगे, एक बार दूसरे फंदे के लिए हम फिर से इस पे ऊन को लपेटेंगे, यानी कि देखिए एक फंदा हमारा भी बिना है और हमें तीन फंदे बनाने हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है, दूसरे फंदे के लिए इस तरीके से ऊन को सिलाई पे लपेटना है। दो फंदे छोड़ के पहले फंदे को आपको सीधा बिन लेना है। तो तीन फंदों के तीन फंदे हो गए, तीनों फंदे छोड़ देंगे। ये वाले जो दो फंदे ये हमारी डिजाइन को सेट करने वाले हैं, इन्हें हम उल्टा बिनेंगे, यानी कि दो फंदे उल्टे, लास्ट का एच का फंदा आपको सीधा बिन के रो को कंप्लीट करना है। तो फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट हो गई। रो सेकंड आ गई है, रॉन्ग साइड की रो है, पहले फंदे को स्लिप करेंगे, अगर आप बिनते हैं तो इसे उल्टा बिनेंगे। अब ऊन को हम राइट साइड की तरफ करेंगे, दो फंदे हम सीधे बिनेंगे। ये जो दो फंदे हम सीधे बिनेंगे, देखिए जब आप फंदों को राइट साइड से उल्टा बिनते हैं तो वो रॉन्ग साइड से सीधे हो जाते हैं। देखिए राइट साइड से हमने उल्टा बिना तो ये रॉन्ग साइड से सीधे हो गए। अब फिर से हम पांच फंदों को बिनेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, दो ऊन को अपनी तरफ करना है रॉन्ग साइड की तरफ, दो फंदे उल्टे बिनने हैं। देखिए एक और दो, दो फंदे उल्टे बिनने के बाद आपको फिर से राइट साइड की नीडल को तीनों फंदों के बीच में से लेना है इस तरीके से। देखिए एक दो तीन, तीन फंदे हैं, तीनों फंदों के बीच में से आपको इस तरीके से नीडल लेनी है। एक बार आपको उल्टा बिनना है, एक फंदा हो गया। दूसरे फंदे के लिए आपको सिलाई पे ऊन को लपेटना है। देखिए ऐसे आगे से मोड़ते हुए हम अपनी तरफ लाएंगे और फिर से हम दो फंदे छोड़ के एक दो और जो हमारा पहला फंदा है इसे उल्टा बिनेंगे इस तरीके से। तीनों फंदों को फिर छोड़ देंगे। फिर से हम ऊन को राइट साइड की तरफ करेंगे और दो फंदे सीधे बिनेंगे, एक दो। फिर ऊन को अपनी तरफ करेंगे यानी कि रॉन्ग साइड की तरफ, क्योंकि हम सेकंड रो बिन रहे हैं रॉन्ग साइड की, पांच फंदे हैं, दो फंदे हम पहले उल्टे बिनेंगे, एक दो। दो फंदे उल्टे बिनने के बाद आपको तीन फंदों के बीच में से निडल लेना है, यानी कि तीनों फंदों को एक साथ लेना है। एक बार आपको उल्टा बिनना है, एक बार सिलाई पे ऊन लपेटना है यानी कि दूसरे फंदे के लिए, और तीसरे फंदे के लिए आपको पहला फंदा उल्टा बिन लेना है। फिर से हम यही सेवन स्टिच जो है रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, देखिए इस तरीके से ऊन को अपनी तरफ लाएंगे, दो फंदे उल्टे बिनेंगे, ये पांच फंदे हमारे, तो दो फंदे हमारे ये उल्टे बिने जाएंगे। देखिए एक और दो, ये वाले एक, पहला फंदा उल्टा, फिर दूसरा फंदा उल्टा। अब तीन फंदे हम एक साथ निडल पे लेंगे, एक दो तीन, तीन फंदों को एक साथ आपको निडल पे लेना है। देखिए ऐसे, और तीनों फंदों को एक बार पहले हम उल्टा बिनेंगे। इसके बाद जो है ये दूसरे फंदे के लिए हम निडल पे ऊन लपेटेंगे और देखिए ऐसे करके आपको ऊन लपेट के अपनी तरफ लाना है और फिर हम पह-, दो फंदे छोड़ के पहले फंदे को उल्टा बिनेंगे। अब लास्ट के जो हमारे दो फंदे रहेंगे इनको हमें सीधा बिन के रो को, ये दो फंदे सीधे और एच के फंदे को उल्टा बिन के हमको रो को कंप्लीट कर लेना है। हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब हम फिर से राइट साइड की तरफ आए हैं। आपको सेम रो फर्स्ट की तरह रिपीट करना है। पहला फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे बिनेंगे, उसके बाद ऊन पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बिनेंगे। देखिए एक दो, दो फंदे सीधे बिनने के बाद दो तीनों फंदों को एक साथ निडल पे लेंगे, एक बार हम उसे सीधा बिनेंगे, एक बार हम सिलाई के ऊपर ऊन लपेटेंगे। तीसरी फंदे के लिए हमें पहले फंदे को सीधा बिन लेना है। तो हमारे टोटल पांच फंदे हो गए। फिर से हम यही सात फंदे रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, ऊन पीछे, दो फंदे सीधे, दो फंदे सीधे बिनने के बाद आपको तीनों फंदों को एक साथ सिलाई पे लेना है। देखिए ये वाले तीनों फंदों को एक साथ सिलाई पे लिया, पहली बार में हमने सीधा बिना, दूसरे फंदे के लिए ऊन लपेटा, तीसरे फंदे के लिए पहले फंदे को सीधा बिन दिया। फिर यही सेवन स्टिच आप रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे, ऊन पीछे, दो फंदे सीधे, एक दो तीन फंदों को एक साथ निडल पे लेंगे और एक बार सीधा बिनेंगे, फिर एक बार ऊन सिलाई पे लेंगे, दो फंद दूसरे फंदे के लिए, तीसरे फंदे के लिए पहले फंदे को सीधा बिन देंगे। ये वा, और लास्ट में आपके ये वाले दो फंदे उल्टे बिन के एच के फंदे को आप सीधा बिनेंगे और आपकी वापस से एक बार फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। सेकंड रो के लिए आपको सेम वही रिपीट करना है जैसा हमने सेकंड रो पे बिना था। प-, पहला फंदा स्लिप, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे और फिर तीनों फंदों को एक साथ निडल पे लेंगे। देखिए इस तरीके से। फिर दूसरे फंदे के लिए ऊन सिलाई पे लपेटेंगे ऐसे और फिर तीस-, तीसरे फंदे के लिए पहले फंदे को उल्टा बिन देंगे। तो जो डिज़ाइन है ये उल्टा और सीधा ही बिना जाता है। टू रो रिपीट पैटर्न है। यही दो सिलाइयाँ आपको बार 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 कंटिन्यू रखनी है। आपका बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बन के आएगा। ये जो डिज़ाइन है इसका शॉर्ट मैंने कल डाला था और मुझे इतने ज़्यादा इसके कमेंट आए थे कि आप हमें ये वाला डिज़ाइन ज़रूर बताइए। तो स्पेशली मैंने आज इसलिए इसी का वीडियो तैयार किया और आप सबकी फरमाइश में ये प्यारा सा डिज़ाइन मैं लेकर आई हूँ। तो लास्ट का हमारा यही टू रो बस आपको रिपीट करते जाना है। दो फंदे उल्टे, तीनों फंदों को एक साथ सिलाई पे लेंगे, एक बार उल्टा बिनेंगे, एक बार आप फिर से इसे सल-, ऊन को लपेटेंगे और फिर एक फंदे को आप उल्टा बिन देंगे। दो फंदे सीधे बिन के आपको रो को कंप्लीट कर लेना है और आपका जब कंटिन्यू आप इस डिज़ाइन को बनाएंगे या आपकी सेकंड रो कंप्लीट हो गई तो आपका देखिए ये प्यारा सा डिज़ाइन बनकर आएगा। ये बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाइए किसी भी वोलन प्रोजेक्ट पे, ये अच्छा आता है। डार्क और लाइट सभी कलर पे अच्छा आता है। प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल आइकन को क्लिक कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। आई होप आपको डिज़ाइन समझ में आया होगा और पसंद भी आया होगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।